हाथरस में एक सत्संग कार्यक्रम में भगदड़ मचने से कई लोगों की जान चली गई। अब इसमें अब तक एक सौ बीस लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें अधिकतर महिलाएं और बच्चे हैं। बताया जा रहा है कि इस हादसे में दो सौ से अधिक लोग घायल हैं। स्टारPlus पर आने वाला तेरी मेरी डोरियां के ऑफ एयर की खबरें सुनकर फैंस काफी परेशान हो गए थे। अब कंफर्म हो गया है कि सीरियल इस महीने बंद हो जाएगा। शो में विजयेंद्र कुमेरिया और हिमांशी पाराशर नजर आ रहे हैं, जो अंगद और साहिबा का रोल निभा रहे हैं। अब सीरियल के खत्म होने पर एक्ट्रेस ने बात। फाजिल नगर गांव में एक महिला ने क्रेडिट संस्थान से लोन लिया था और लोन के किस्त लेने आए शख्स को ही महिला अपना दिल दे बैठी और इतना ही नहीं, उसने अपने पति को तलाक भी दे दिया और अपने घर पर लौट आई। और जब उसे किस्त वाले युवक से इसकी शादी नहीं हो पाई तो महिला ने धरना दे दिया। केंद्रीय मंत्री RamdasAthawale ने कांग्रेस नेता rahul gandhi को लेकर विवादित बयान दिया है। उन्होंने अपने बयान में राहुल को आतंकवादी बताया है। दरअसल कांग्रेस सांसद rahul gandhi ने सदन में हिंदुओं को लेकर बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि खुद को हिंदू कहने वाले लोग हिंसा और नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं। SamajwadiParty के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने लोकसभा में अपना संबोधन करते हुए bjp सरकार पर जमकर हमला बोला। akhilesh yadav ने कहा कि चार जून दो हज़ार चौबीस का दिन देश के लिए सांप्रदायिक राजनीति से आजादी का दिन था। इसके अलावा उन्होंने उत्तर प्रदेश के bjp सरकार पर भी हमला बोला। भारत के टी ट्वेंटी विश्व कप जीतने के बाद देश में हर तरफ जश्न का माहौल था, हर तरफ आतिशबाजी हो रही थी। इसी क्रम में मध्य प्रदेश के जबलपुर में भी भारत की जीत का जश्न मनाने के दौरान आतिशबाजी हो रही थी, लेकिन इस आतिशबाजी के बीच कुछ ऐसा हुआ जिससे खुशी का माहौल गम में बदल गया। संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी की ओर से सिविल सेवा परीक्षा दो हज़ार चौबीस का परिणाम जारी कर दिया गया है। उम्मीदवार यूपीएससी के आधिकारिक website U P S C dot G O V dot in पर अपने परिणामों को देख सकते हैं। बता दें कि यूपीएससी सीएस प्रारंभिक परीक्षा सोलह जून को देश भर के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की गई थी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, इंदौर, ग्वालियर समेत प्रदेश के कई जिलों में आज जोरदार बारिश होने की संभावना मौसम विभाग ने जताया है। वहीं कुछ जिलों में दिन भर बादल छाए रहेंगे। पिछले चौबीस घंटे की बात करें तो भोपाल, इंदौर समेत प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई। मध्य प्रदेश के Chhindwara जिले में सरकारी दफ्तरों में चूहों की समस्या लगातार बढ़ती रही है। सरकारी दफ्तरों में चूहों की वजह से हो रही परेशानियों के चलते यह दफ्तर आए दिन सुर्खियों में बने रहते हैं। हाल ही में नगर निगम के जोन कार्यकाल कार्यालय से भी एक ऐसा ही दिलचस्प मामला सामने आया है, जिसमें चूहे निगम कार्य कर्मचारियों के लिए बड़ी मुसीबत बन गए हैं।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने लोकपथ ऐप लॉन्च कर दिया है। इस मोबाइल ऐप के जरिए कोई भी नागरिक गड्ढायुक्त और टूटी सड़कों की फोटो वीडियो सीधे लोक निर्माण विभाग को आसानी से भेज सकेगा। इस ऐप पर दर्ज शिकायत की जवाबदेही भी तय होगी। मध्य प्रदेश की अग्रणी कथक नृत्य प्रशिक्षण संस्था प्रतिभा संगीत कला संस्था में प्रशिक्षण प्राप्त कर रही प्रतिभाशाली शिष्या कुमारी वैदेही पांड्या का सी सी आर टी जूनियर सांस्कृतिक संसाधन और प्रशिक्षण केंद्र भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय की छात्रवृत्ति हेतु चयन हुआ है। संसद सत्र के सातवें दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस के चुनावी वादों पर तंजा कसा। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर जवाब देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पर झूठ बोलने का आरोप लगाया है। दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश दिवाड़ी चंद्रचूड़ ने कक्कड़डूमा में तीन नए कोर्ट का शिलान्यास किया। इस मौके पर दिल्ली के उपराज्यपाल बी के सक्सेना और मंत्री आतिशी भी मौजूद रही। दिल्ली में आर्थिक अपराध शाखा ने एक ठग को गिरफ्तार कर लिया है। फर्जी वित्तीय कंपनी में निवेश का झांसा देकर लोगों से ठगी करता था। आरोपी की पहचान चंद्रप्रकाश सैनी के रूप में हुई है। आरोपी तीन साल से फरार था। इस मामले में फर्जी कंपनी की निदेशक रही आरोपी की पत्नी सुनीता सैनी पहले गिरफ्तार हो चुकी है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal ने केंद्रीय जांच ब्यूरो की ओर से आबकारी नीति मामले में गिरफ्तारी को हाई कोर्ट में चुनौती दी, जिस पर सुनवाई के दौरान कोर्ट ने सात दिन में सी बी आई से जवाब दाखिल करने के लिए कहा है।